अगत अब रुक करेंग उत्राखन एक्सप्रेस का दैरदून में सियमावास पर तरवेन सिंग रावत ने गेल इंडिया के अधिकारियों ने भेट किये दैरदून में पूर्प्रदान राजेश शर्मा के घर पाया आयोजी धागवत कथा में मुक्तंद तरवेन सिंग रावत शामिल हुए जान सियम प्रवेन सिंग रावत ने कहाए कि श्रीमत भावत के उपदेशों से मनुष जीवन में वास्तिक दशा एवं सर्थ प्रथा निर्धारित हो गई है जीवन की उल्जनुवा अनिशिताओं से पार पाने में यह हमारा माल दर्खश करता है बीजेपी के पूर प्रदेश अधक्ष उमेश अगरवाल का रोईवार करके तीन बज़ेश शुवास नगर इस्तिति उनके घर पर निधन हो गया बतादी कि पिछले कुछ साल से और कैंसर से पीड़ेते और उनका इलाज सिंगपूर में चल रहा था वह आज उनकी अंतिम यात्रा में सियम प्रवेन सिंग रावत ने भाषपा प्रदेश अध्यच अजय भट और पॉलिस रांसा तीरथ सिंग रावत समेथ तमाम भाषपा नेता स्वरगी उमेश अगरवाल की आबास पर मौझूर है इसीम प्रवेन सिंग रावत ने भाषपा के वरिष नेता उमेश अगरवाल की निधन पर दुग चताते हुए काल की पार्टी के लिए एक असैनी जटका है मैं इश्वर से प्रातना करता हूं कि दिवगंत आत्मा को शांती और शोका कुल परिवार को दुग सहने की शक्त उत्राकंड सरकार के वरिष मंत्री प्रकाश पंत के निधन के बाद बीजेपी को एक और बड़ा जटका लगाया धैरदून के पूर्व महानगर अत्यक्ष खंडूरी सरकार में दर्जा राज मंत्री वैपारियों के वरिष नेता उमेश अगरवाल का निधन से बीजेपी बीजेपी प्रदेश है मीडिया प्रभारी संजी वर्मा ने अगरवाल की निधन पर बीजेपी पर परिवार की ओर से दुख फेक्ट करते हो उनके द्वारा पार्टी की मुझभूती दिलाने के श्रे को याग किया है साथ ही दिवगंद नेता की निधन पर उनके परिवा उनके आवास से लख्ती बाग तक निकाली गई और उस दोरां सुबे के मुख्मंद प्तिवें सिंधावत सहीद प्रदेश के अध्यक्ष और नैनिता से सांसा गजय भड सांसा तीर सिंधावत सहीद भाश्पा की कई विधायक और कॉंग्रेस के नेता विदिवगंद उमे अगरवाल के सदमें से जनता और भारती जनता पार्टी अभी उभर नहीं पाई थी कि अब बीजेपी के पूर्व, MLC और UP सरकार में राजमंतिर राजनेता बीडी सर्मा की बरेली के राम मूर्तिय उस्पताल में दिन निधन हो गया आपको बता दे बीडी शर्मा पिछले बीडी सर्मा ने अन्बी सरकार में दर्जा राजमंतिर भी रहें चुके हैं तखल्यूपी टूरिजम के चेयर्मेन का पदभार भी संभाल चुके थे विकास नगर तैसिल में एक बाद फिर सुर्खियों में हैं और हो भी क्यों ना आखिर मामला लगबग 20 करोर से अधिक कीमत की 20 से 30 बीगा बेशकिंती जमीन से जुड़ा हुआ हाला कि अब मीडिया की वज़े से शुर्खियों में बन चुके इस मामले में अपनी पजीहत बचाने के लिए तैसिल प्रशाशने करीब 25 से बीगा लेकर 30 बीगा राज सरकार औरात की भूमी पर अवेद कभजा की जारी प्रांटिंग को बुल्टोजर चला कर गिरा दिया उत्राकर में चारदा में अतरा पीक पर है ऐसे में केदार नाध धाम में शुर्धालू का ताता लगा हुआ है लेकिन दूसरी तरफ हलीकॉप्टर टिकेट ढोका धड़ी के मामले में लगतार बढ़ता जा रहा यात्वियों के ऑनलाइन टिकेट के नाम पर एडवांस पै तिर्थनगरी इशुकेस के चार धाम यातरा का मुंख द्वार कहा जाता है जहां देश के कोनिको होने से शुर्धालू आस्था के साथ भद्रिनाथ के दार नाध और रहुंगोती यो मुट्री की दर्शन करने के लिए रिश्यकेस पहुंचते है, और यहीं से शुरू होत चार था में आत्रा में तिर्थ नगरी शिकेस के तपोवन छेत में शुद्धालों की आस्ता के साथ खिलवार किया जा रहे हैं। चलाए गया जिसका समापन है। सरोबर नगरी में नही ताल में परेटन सीजन के दौरान बैंड स्टेंड में स्टी के दशक्स आर्मी पुलिस और पेसी की बैंड टीमों दोरा बैंड बजाया जाता ताकि नही ताल आने वाले परेटन की संस्क्रति से रूबरू हो सकें। और इसी करम में सरोवर नगरी नैनी ताल में परेटकों को आखरशित करने के लिए पुलिस विभाग ने भी परेटक को मनोरंजन के लिए नैनी जील के किनारे बने बैंड स्टेंड में पहाडी गड़वाली और पुरानी फिन्मों की गीतों की धुन बजाई जारी जिसका य पुत्राकन के साथ लाग आएकर दाताओं के लिए अच्छी खबर रैप करदाताओं को अपने आएकर बादों की निस्तारन के लिए दिल्ली तक दौर नहीं लगानी पड़ेगी दरसल राजदाने देरादूर में ट्यूबनल की सरकिट बेंच इस्तापित की जारी जिसको जानकारी ट्यूबनल की अध्यक्ष पूर में आधिस पीपी भट ने दिया उन्होंने बताया है कि दो मागी भीतर ट्यूबनल बेंच अपीलों की सुमवाई शुरू कर देगी शनिवार को सुभा सोड इस्तित इंसिक्यूट ऑफ चार्टेड अकाउंटे डॉक इंडिया क दोरे पर आये ट्यूबनल अध्यक्ष ने अधिश भट ने कहाए कि अपीलों की संख्या के अधार पर ट्यूबनल ने छेतरी सर्किट बेंच खोलने का निर्णा लिया है फिलाल निउस अक्सप्रस में बस इतना ही देखते रहे कि निउस इंडिया नमस्कार